Human brain, human brain जो है, हम्म, आप यहाँ पर अगर इसकी कुछ चीज़ें ऐड करो तो Human Brain में हम लोग ये कहते हैं कि भाई that is the highest centre of your body, ठीक है। मेनिंजेस बच्चों प्रोटेक्टिव लेयर होती हैं। डीपीए, डीपीए नहीं है, डैप मैंने कहा है, ड्यूरा मैटर, एरेक्नॉइड मैटर और पिया मैटर। थैंक यू बेटे। बेटे ए, पढ़ने तो दो, आप मेल फीमेल के ब्रेन का कंपैरिजन करने लग पड़े हो। सब्र करो बेटे, सब्र करो। ये हम इसको जब पढ़ेंगे तो चीज़ें आपके पास ये क्लियर होंगी ना, ठीक है। चलो देखते हैं। हमारे पास बच्चों human brain that is the highest coordinating centre, इसको हम लोग बोलते हैं, ये बच्चों हाईएस्ट कोऑर्डिनेटिंग सेंटर होता है, हाईएस्ट कोऑर्डिनेटिंग सेंटर, सबसे हाईएस्ट सेंटर की कैटेगरी के अंदर यही आता है, ठीक है जी। हमारे पास बच्चों हम इसमें ये कहते हैं कि Human Brain जो होता है ये आपके पास ऐसा हिस्सा है जो कि डेवलपमेंट के दौरान न्यूरल ट्यूब पहले बनती है, न्यूरल ट्यूब, और न्यूरल ट्यूब जो है वो आपके पास बच्चों फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम बनाता है जिसमें आपके पास ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आता है, ठीक है जी। फिर बच्चों हम लोग ये कहते हैं कि ब्रेन जो होता है ये आपके पास एक ऐसा हिस्सा है जिसको ये हम मेंशन कर सकते हैं भाई कि ये आपके पास वाटर सबसे ज़्यादा रखता है, ठीक है। इसमें ना वाटर कंटेंट जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। हम लोग पानी के अंदर पढ़ेंगे भी कि वाटर जो है वो इसमें 85% के करीब होता है, ठीक है। वाटर जो है दैट इज़ अबाउट 85%। बहुत आसान सा है। चलो मेल फीमेल की बात करते हैं ब्रेन की। तो बच्चों ये कुछ बच्चों का क्वेश्चन भी था, मेल जो ब्रेन होता है, मेल ब्रेन, इसका भाई साइज होता है हमारे पास, आ, हम लोग इसको मेंशन करते हैं कि, आ, दैट इज़ अबाउट 1336 ग्राम, ठीक है। टू बी एग्जैक्ट अगर हम लोग देखें तो 1336 ग्राम मेल का होता है। और अगर बच्चों फीमेल ब्रेन की बात करें, ख़ातून के मगज़ की बात करें तो फ़ीमेल का मगज़ जो होता है बच्चों, ये हमारे पास तकरीबन 1198 ग्राम होता है। तो हम ये भी कहते हैं 1300 से 1400 आपके पास मेल का होता है और 1100 से 1200 ग्राम जो है ये फीमेल का होता है। हाँ, with the passage of time degeneration होती है, ठीक है, पर ईयर भी हम लोग इसको एसोसिएट कर सकते हैं, या सिंपल ये कहते हैं कि जैसे जैसे एज बढ़ती है ना, तो एज बढ़ने से इसकी डेट्रियोरेशन जो है वो भी बढ़ेगी, ठीक है। डेट्रियोरेशन, डेट्रियोरेशन होता है इसमें डिक्रीमेंट आना, तो वो भी आपके पास इंक्रीज होता है, ठीक है। तो बहुत आसान सा बच्चों, इसको हम लोग इसके साथ एसोसिएट कर रहे होते हैं, ठीक है जी। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन बेसिक सी आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, ब्रेन की डेवलपमेंट जो है इसके ऊपर आते हैं सबसे पहले, then आगे चलेंगे। बच्चों ब्रेन जो है ये हमारे पास डेवलप करता है या बनता है, हम लोग कहते हैं एक्टोडर्म से, that is developed from ectoderm. Ectoderm बच्चों वो वाली लेयर है जो कि आपके पास जर्मिनेटिव लेयर की कैटेगरी के अंदर आते हैं और हम लोग ये कहते हैं कि आउटसाइड आपके पास मौजूद होती है। बड़ी सिंपल सी बात है, ठीक है। और इसमें बच्चों इसी न्यूरल ट्यूब को हम लोग एसोसिएट करते हैं। चलो हम यहाँ पर कुछ हिस्सा बना लेते हैं। सपोज बच्चों मैं ये कहता हूँ कि हमारे पास ये इसके हिस्सा, ठीक है, that is the first part. ये बच्चों हम इसका सेकंड पार्ट बनाते हैं और ये बच्चों हम लोग इसका थर्ड पार्ट बनाते हैं, ठीक है। सपोज ये आपके पास एक न्यूरल ट्यूब है, ये तमाम बोर्ड की बुक्स के अंदर आपको नहीं मिलेगी, कुछ हैं जिनके अंदर ये एसोसिएटेड होती है, सबके अंदर नहीं। तो इसके बच्चों हम ये कुछ हिस्से बना लेते हैं। इसमें ये जो आगे वाला हिस्सा होता है इसको हम लोग बोलते हैं एंटीरियर पार्ट। एंटीरियर आगे वाला हिस्सा होता है, and that is responsible for the development of brain, मतलब इसी ने डेवलप करके ब्रेन बनाना होता है। और ये जो बच्चों आपके पास लोअर पोर्शन होता है इसको बोलते हैं पोस्टीरियर पार्ट। ये हमारे पास होता है पोस्टीरियर पार्ट और इसको हम लोग कहते हैं that forms spinal cord. ये बच्चों आपके पास स्पाइनल कॉर्ड की डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बहुत आसान सा है और ये इटसेल्फ कंप्लीट जो है वो न्यूरल ट्यूब भी कहलाती है। इसमें बच्चों अगर हम लोग इसके हिस्सों को डील करें तो आपके पास ये जो पहला वाला हिस्सा होता है इसको हम लोग मेंशन करते हैं प्रोस एनसेफलॉन। प्रोस प्रोस का मतलब होता है पहले वाला, ठीक है। एनसेफलॉन, एनसेफलॉन बोला जाता है, प्रोस एनसेफलॉन। प्रोस एनसेफलॉन जो होता है बच्चों, that is primitive के इसने फोर ब्रेन बनाना होता है, that is responsible for the development of forebrain, ठीक है। दूसरा बच्चों इसके अंदर हमारे पास हिस्सा आता है, इसको बोलते हैं मीजनसेफलॉन, ठीक है, that is responsible मीजनसेफलॉन। और ये मीजनसेफलॉन जो होता है बच्चों, ये हमारे पास क्या बनाता है, मिड ब्रेन की डेवलपमेंट जो है वो इससे हो रही होती है, मिड ब्रेन बनाना वो इसका काम है। तीसरा बच्चों ये जो हमारे पास हिस्सा होता है इसको हम लोग मेंशन करते हैं रोम्बेनसेफलॉन, ठीक है, that is labelled as rhombencephalon. और ये रोम्बेनसेफलॉन जो है ये बच्चों आपके पास रिस्पॉन्सिबल होता है for the development of hind brain. तो हाइंड ब्रेन बनाना बच्चों ये इसका काम होता है, ठीक है। तो ये कुछ हिस्से आपको पता होना चाहिए। जैसे जैसे टाइम गुजरता है तो ये आपके पास बच्चों हिस्सा जो है वो फर्दर जो हम लोग प्रो प्रो नाम है प्रो प्रोस एनसेफलॉन की बात करते हैं, ये दो हिस्सों के अंदर डिवाइड होता है, टेलेंसेफलॉन और डायनसेफलॉन, ठीक है। अच्छा, आप ये कभी भी देखोगे तो जब भी हम लोग इसकी डेवलपमेंट की बात करते हैं ना, तो इसमें आपके पास बच्चों ये दो, ये कुछ इस तरह के ना सींग बना लेता है, they are just like this, ठीक है। और फिर बच्चों इसमें आपके पास ये आ गया, ठीक है। यहाँ पर बच्चों हम लोग ये इस हिस्से की डेवलपमेंट करते हैं और फिर इसको हम लोग फर्दर डील करते हैं। ये दूसरा हिस्सा आ गया और ये बच्चों आपके पास तीसरा हिस्सा। इससे आगे उसी तरह से फिर इस ट्यूब को डील करते हैं, that would be just like this, जो कि न्यूरल ट्यूब कहलाती है। इसको थोड़ा सा अगर आप ऊपर करना चाहते हो तो कर लो, ठीक है। अच्छा, अब बच्चों यहाँ पर क्या होगा, ये जो आपके पास फर्दर डेवलपमेंट होती है तो ऊपर वाला जो हिस्सा है ये वाला प्रोसेंसेफलॉन जो है, ये आपके पास बच्चों दो हिस्सों में डिवाइड होता है। ये आपके पास कहलाता है टेलेंसेफलॉन, इसको बोलते हैं टेलेनसेफलॉन। तो ये टेलेंसेफलॉन जो होता है बच्चों, ये हम लोग कहते हैं दो हिस्सों की फर्दर डेवलपमेंट करवाता है। कौन कौन से, उनको नाम देख लो कौन कौन से हैं। पहला बच्चों आपके पास ऑलफैक्ट्री बल्ब होता है, ठीक है, ऑलफैक्ट्री बल्ब जो कि ऑलफैक्शन यानी सेंस ऑफ स्मेल के साथ एसोसिएटेड है। दूसरा बच्चों सेरिब्रम, तो सेरिब्रम जो है that is the largest part of brain, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। दूसरा आपको यहाँ पर हिस्सा नज़र आता है जिसको बोलते हैं डायनसेफलॉन, That is responsible diencephalon. तो ये डायनसेफलॉन जो है इसके साथ बच्चों हम लोग मेंशन करते हैं कि ये दो फर्दर ये भी हिस्से बनाता है। पहला हम यहाँ पर ऐड करते हैं थैलेमस, तो थैलेमस की डेवलपमेंट जो है बच्चों वो यहाँ पर आएगी। दूसरा हम यहाँ पर मेंशन कर रहे होते हैं लिम्बिक सिस्टम, तो लिम्बिक सिस्टम की जो डेवलपमेंट होती है वो इसके साथ होती है। तो ये एमसीक्यूज के तौर पर पूछा जाता है, इसको याद रखना, ठीक है, ओके। चलो फिर बच्चों हमारे पास ये मीजनसेफलॉन जो कि हम लोगों ने पहले ही पढ़ा, ये आपके पास सेंट्रल हिस्सा होता है, इसको बोलते हैं मीजनसेफलॉन। तो ये जो मीजनसेफलॉन होता है ये आपके पास मिड ब्रेन के साथ एसोसिएटेड होता है। आगे चलते हैं, जो कि आपके पास हाइंड ब्रेन है वो भी बच्चों फर्दर दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड होता है। एक है मेटेनसेफलॉन, ये आपके पास हिस्सा बच्चों कहलाता है, इसको बोलते हैं मेटेनसेफलॉन। ये जो मेटेनसेफलॉन होता है ये बच्चों फर्दर आपके पास दो हिस्सों की डेवलपमेंट करवाता है और इन हिस्सों को हम लोग मेंशन करते हैं कि एक आपके पास कहलाता है पॉन्स, ठीक है, हाइंड ब्रेन का हिस्सा है, और दूसरा बच्चों आपके पास कहलाता है सेरीबेलम। सेरीबेलम जो है ये सेकंड ब्रेन भी आ, हम मेंशन करते हैं। चलो तीसरा बच्चों आप लोग इसके जो सेकंड हाफ की बात करते हो इसको बोलते हैं माइलेनसेफलॉन, ठीक है, that is labelled as myelencephalon. ये जो माइलेनसेफलॉन होता है ये बच्चों आपके पास रिस्पॉन्सिबल होता है for the development of medulla oblongata. बार खैर आपको ये सारी चीज़ें याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप अगर इसके नाम याद रखते हो that is enough for you, और इससे चीज़ें जो हैं वो आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो ये बच्चों आपके पास आ जाती है that is neural tube, ठीक है, बहुत आसान सा है ये। डेवलपमेंट ऑफ ब्रेन के अंदर हम लोग इसमें चीज़ें मेंशन करते हैं।